नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rpsc exams YouTube चैनल पर। दोस्तों आज अपन लेंगे हिंदी पेडागोजी का टेस्ट नंबर नौ। इससे पहले टोटल आठ टेस्ट मैं आपके ले चुका हूं और जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उन वीडियोस का लिंक, उन टेस्ट का लिंक आपको वहां मिलेगा, प्लेलिस्ट का लिंक हिंदी पेडागोजी टेस्ट नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहां जा कर के आप उन वीडियोज़ को देख सकते हो, टेस्ट को दे सकते हो। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज का अपना वीडियो। और पहला जो अपना प्रश्न है वो है, ऐसा यंत्र जो रेडियो की समय सीमा को समाप्त करता है, टेप रिकॉर्डर, ट्रांजिस्टर, टेलीविज़न या कंप्यूटर। तो दोस्तों बहुत ही आसान सा प्रश्न है, सीधा सा प्रश्न है, पहले भी टेस्ट में मैं दे चुका हूँ इसको कि ऐसा यंत्र जो रेडियो की समय सीमा को समाप्त करता है वह कौन सा है। तो दोस्तों आपका वो यंत्र होगा आपका टेप रिकॉर्डर। तो पहले प्रश्न का सही आंसर क्या होगा? टेप रिकॉर्डर होगा। आप सब लोगों ने भी इसका सही आंसर दिया है। दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि ये जो पेपर मैं आपका ले रहा हूँ हिंदी पेडागोजी का टेस्ट नंबर नौ, ये पेपर अश्विनी कुमार जी ने बनाया है। अश्विन कुमार जी ने, अश्विनी नहीं सॉरी, अश्विन कुमार जी ने ये पेपर बनाया है और मुझे सेंड किया है। तो वो भी आपके साथी हैं, तैयारी कर रहे हैं रीट की, और उन्होंने ये पेपर सेंड किया है, तो मैं आपका ये पेपर ले रहा हूँ। ठीक है दोस्तों। और नेक्स्ट अपना प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, ऐसा यंत्र जो रेडियो की प्रसारण सीमा को समाप्त करता है वह कौन सा है? टेप रिकॉर्डर, ट्रांजिस्टर, टेलीविज़न या कंप्यूटर। दोस्तों देखिए साथ साथ में आप बताइए इसका जवाब क्या होगा। रेडियो की समय सीमा को समाप्त करने वाला तो आपका टेप रिकॉर्डर होगा, लेकिन रेडियो की प्रसारण सीमा को समाप्त करने वाला यंत्र कौन सा है, ये दूसरे प्रश्न में पूछा गया है। दोनों बढ़िया प्रश्न है। और प्रसारण सीमा को समाप्त करने वाला जो आपका यंत्र है वो कौन सा होगा दोस्तों? ट्रांजिस्टर होगा। लगभग सभी लोगों ने सही आंसर इसका दिया है। और दूसरा प्रश्न का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर दो, ट्रांजिस्टर। ठीक है दोस्तों। मित्रों आप लोग भी अगर पेपर अपलोड करना चाहते हो हिंदी का, तो आप मुझे मेरी ईमेल आईडी पर जो है A K A S H dot K A T E W A at the rate Gmail dot com, इसके ऊपर वो पेपर मुझे आप सेंड कर सकते हैं विद आंसर की। अगर आप लोग सेंड करेंगे तो जो पेपर है नेक्स्ट पेपर आपका मैं ले लूँगा और जो है आपका नाम भी वहाँ बताया जाएगा कि इन्होंने ये पेपर तैयार किया है। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट अपना प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, विद्यार्थी को स्मरण करने में सर्वाधिक योगदान कौन सा वाचन देता है? विद्यार्थी को स्मरण करने में सर्वाधिक योगदान कौन सा वाचन देता है? सस्वर वाचन, ये आपका द्रुत वाचन है, दूध वाचन नहीं है दोस्तों, द्रुत वाचन है, द्रुत वाचन, मौन वाचन या उपरोक्त सभी। तो दोस्तों स्मरण करने में सर्वाधिक योगदान जो देता है वो देता है आपका मौन वाचन। याद करने के लिए सबसे बढ़िया माना गया है मौन वाचन को, इसलिए ऑप्शन नंबर तीन आपका यहाँ पे बिल्कुल ठीक आंसर रहेगा।
सस्वर जो वाचन है वो उच्चारण शुद्धता के लिए उपयुक्त माना गया है। द्रुत वाचन जो है वो कहानी वगैरह अपन कुछ पढ़ रहे हैं तो तेजी से उनको पढ़ सकें, यानी तेजी से पढ़ना ही द्रुत वा-, द्रुत वाचन होता है, तो कहानी वगैरह अपन पढ़ रहे हैं तो द्रुत वाचन वहाँ उपयोगी हो सकता है अपने। लेकिन स्मरण योग्यता के लिए अपना मौन वाचन जो है वो उपयुक्त रहता है, तो ऑप्शन नंबर तीन यहाँ पे सही आंसर आपका रहेगा। मित्रों अपना नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, कौन सा एक कारक हिंदी शिक्षण की चुनौती नहीं है? सरकारी उदासीनता, भाषाई राज्यों की हिंदी के प्रति नकारात्मकता, अब तक हिंदी की देश भर में अव्यवहारिकता, अव्यवहारिकता नहीं अव्यवहारिकता है, गलती से हो गया टाइप, फिर देश में वोटों की राजनीति। तो हिंदी शिक्षण की चुनौती जो है नहीं है वो अपने को बताना है। तो सरकारी उदासीनता चुनौती है, दूसरा ऑप्शन, तीसरा ऑप्शन, ये तीनों की तीनों बिल्कुल हिंदी भाषा शिक्षण के लिए चुनौतियां हैं, लेकिन देश में वोटों की राजनीति का हिंदी भाषा की चुनौती, अ, जो है वो हिंदी भाषा शिक्षण के लिए चुनौती इसको नहीं माना जा सकता, क्योंकि देश में वोटों की राजनीति एक अलग विषय है और हिंदी शिक्षण एक अलग विषय है। तो ऑप्शन नंबर चार यहाँ पे सही आंसर आपका रहेगा। नेक्स्ट अपना प्रश्न है, जब किसी ज्ञान को सतत या जीवंत रखना होता है, सतत यानी अपने साथ लगातार उसको रखने होता है, यानी कि उस ज्ञान को एक प्रकार से आप आत्मसात आपको अगर रखना हो, यानी कि लंबे समय तक उसको रखना हो अपने पास, तो वहाँ किस प्रकार के भाषा कौशल का योगदान होता है? प्राथमिक ग्राह्य कौशल, द्वितीय ग्राह्य कौशल, प्राथमिक अभिव्यंजना कौशल या द्वितीय अभिव्यंजना कौशल। तो यहाँ पे आपका बिल्कुल ठीक आंसर रहेगा दोस्तों ऑप्शन नंबर चार, द्वितीय अभिव्यंजना कौशल जो है ऐसा करने में सहायक होता है। तो ऑप्शन नंबर चार यहाँ पे आपका सही आंसर रहेगा। मित्रों अपना नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर छह, शिक्षण के दौरान जब बालक को यह समझाया जाता है कि सीखना केवल नौकरी की दिशा में अग्रसर होना ही नहीं, इसमें कौन सा उपागम है? जब शिक्षण के दौरान जब बालक को यह समझाया जाए कि सीखना केवल नौकरी की दिशा में अग्रसर होना ही नहीं है, तो इसमें कौन सा उपागम है ये अपने को बताना है। जीवन केंद्रित उपागम, समवाय उपागम, सामंजस्य उपागम या बुनियादी उपागम। तो दोस्तों यहाँ पे जो आपका सही आंसर रहेगा वो रहेगा समवाय उपागम। समवाय उपागम यानी कि यहाँ पे क्या बोला गया है कि सीखना केवल नौकरी की दिशा में अग्रसर होना ही नहीं, ठीक है। तो ये बताना चाह रहा है कि केवल नौकरी लगने के लिए नहीं पढ़ना चाहिए, नहीं सीखना चाहिए, बल्कि सीखने या पढ़ने का उपयोग जिंदगी में और भी बहुत सारा है। नौकरी लगने के अलावा भी आप उसको दैनिक जीवन में अपने काम में ले सकते हैं, अपने बच्चों को शिक्षित करने में काम में ले सकते हैं, दूसरों को शिक्षित करने में काम में ले सकते हैं, ठीक है। तो नौकरी लगना, लगने की दिशा में अग्रसर होना ही सही तरीके से सीखना नहीं है, और भी बहुत सारी चीज़ें और समवाय का जो सिद्धांत है उसमें यही है कि सारी चीज़ें जो एक साथ लेकर के चली जाएं, समवाय का सिद्धांत अपनाया जाए तो समवाय उपागम यहाँ पे आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। मित्रों अपना नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न नंबर सात, किस विधि को पूर्व प्राथमिक कक्षाओं के लिए प्रभावशाली नहीं मान सकते? अनुकरण विधि, भाषा संसर्ग विधि, व्याकरण अनुवाद विधि और ध्वन्यात्मक विधि। किस विधि को पूर्व प्राथमिक कक्षाओं के लिए? प्राथमिक कक्षाएं आपकी कक्षा एक एक से लेकर के पाँच तक होती हैं वैसे, या तीन से लेकर के पाँच तक भी मान सकते हो आप। तो उससे पहले वाली यानी बिल्कुल छोटी क्लासेस जो होती हैं पूर्व प्राथमिक कक्षाओं के लिए प्रभावशाली नहीं मान सकते, कौन सी विधि को नहीं माना जा सकता? तो वह दोस्तों व्याकरण अनुवाद विधि। भाई व्याकरण अनुवाद विधि का वही वहाँ कोई काम नहीं है, व्याकरण से अपने को इसमें कोई मतलब नहीं होना चाहिए बच्चों को, बस जो वो सीखें वैसे उनको सिखाना चाहिए। तो अनुकरण विधि, भाषा संसर्ग विधि और ध्वन्यात्मक विधि तो ठीक रहेगी, लेकिन व्याकरण अनुवाद विधि जो है वो इसके लिए सही चीज़ नहीं रहेगी। तो ऑप्शन नंबर तीन आपका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट अपना प्रश्न है प्रश्न नंबर आठ, माँ देखो शायद बाहर दूध वाला है, इस वाक्य में कौन सा बिंब प्रयुक्त हुआ है? दृष्टि बिंब, श्रव्य बिंब, विचार बिंब या भाव बिंब? तो इसमें जो बिंब प्रयुक्त हुआ है दोस्तों वो है आपका सर्वे बिंब। आठ में दूसरा ऑप्शन आपका सही है, माँ देखो बाहर दूध वाला है, तो इसमें आपका सर्वे बिंब प्रयुक्त हुआ है, तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ आपका सही आंसर रहेगा। और नेक्स्ट अपना प्रश्न है, भाषा सदैव होती है, अर्जित जन्मजात दोनों या कोई नहीं। तो दोस्तों अपन जानते हैं कि बच्चा जो है जब जन्म लेता है तो उसको कुछ नहीं आता है, लेकिन धीरे धीरे जैसे उसकी माँ भाषा बोलती है या उसके आस पास के लोग जो भाषा का प्रयोग करते हैं वही भाषा बच्चा सीख जाता है। तो भाषा जो है वो जन्मजात न होकर के क्या होती है, अर्जित होती है। तो यहाँ पे आपका जो ऑप्शन नंबर एक है वो बिल्कुल सटीक आंसर आपका रहेगा। मित्रों प्रश्न नंबर दस है, एक बालक में भाषा उपागम के लिए महत्वपूर्ण है जिज्ञासा, अनुकरण, अभ्यास या उपयुक्त सभी। तो दोस्तों भाषा उपागम, भाषा सीखने के लिए क्या आवश्यक है एक बच्चे के लिए? जिज्ञासा, जिज्ञासु होना जरूरी है। अनुकरण यानी कि दूसरे का यानी कि शिक्षक का अनुकरण करना भी आवश्यक है भाषा सीखने के लिए, तो यहाँ पे अनुकरण भी सही रहेगा। फिर है अभ्यास, किसी भी चीज़ को आत्मसात करने के लिए उसका अभ्यास बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो अभ्यास भी यहाँ पे होगा। तो ऑप्शन नंबर चार जो है वो इसका सही आंसर रहेगा, उपरोक्त सभी। एक बालक में भाषा उपागम के लिए सबसे महत्वपूर्ण क्या है? उपरोक्त सभी, यानी जिज्ञासा, अनुकरण, अभ्यास तीनों के तीनों जरूरी हैं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर चार यहाँ पे सही आंसर आपका रहेगा। मित्रों प्रश्न नंबर ग्यारह है, वह कौन सी विधि है जिसके द्वारा शिक्षक कविता पढ़ाते समय बालकों को आनंद की वास्तविक अनुभूति कराता है? रसास्वादन, व्याख्यान विधि, खेल विधि या गीत अभिनय विधि। तो दोस्तों वह कौन सी विधि है जिसके द्वारा शिक्षक कविता पढ़ाते समय बालकों को आनंद की वास्तविक अनुभूति कराता है?
तो दोस्तों सबसे उपयुक्त यहाँ मानी जाएगी आपकी रसास्वादन विधि, यानी कि कविता में जो भी रस है आपका, वीर रस है, आपका हास्य रस है, सौंदर्य का भाव, सौंदर्य रस है, कोई सा भी रस है, तो उसको रसास्वादन के साथ उस रस का आपको अगर वीर रस है तो वीरत्व की भावना आप में पैदा करके जो है आपको पूर्ण अनुभूति जो है, वास्तविक अनुभूति आपको करवाई जा सकती है बच्चों को। तो रसास्वादन विधि जो है यहाँ पे सही आंसर आपका रहेगा। मित्रों नेक्स्ट अपना प्रश्न है, अभिकर्मित अनुदेशन में नहीं पाया जाता है विषय वस्तु उपागम, आश्रित चर उपागम अर्थात शिक्षक, प्राथमिक चर उपागम अर्थात शिक्षक, सॉरी आश्रित चर उपागम अर्थात शिष्य, प्राथमिक चर उपागम अर्थात शिक्षक और चार मूल्यांकन उपागम। तो अभिकर्मित अनुदेशन में दोस्तों मैंने आपको बताया भी जब इसको पढ़ाया कि वहाँ शिक्षक की कोई आवश्यकता नहीं होती है, तो ऑप्शन नंबर तीन प्राथमिक चर उपागम अर्थात शिक्षक जो है वो अभिकर्मित अनुदेशन में नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट अपना प्रश्न है प्रश्न नंबर तेरह, मातृभाषा है वातावरण की भाषा, माँ के द्वारा बोले गए शब्द, समाज की भाषा या राष्ट्र की भाषा। तो बिल्कुल नाम से स्पष्ट है, बहुत ही आसान प्रश्न है, आसानी से आप बता सकते हो। माँ के द्वारा बोले गए जो शब्द हैं वही आपकी क्या होती है, मातृभाषा होती है। नेक्स्ट अपना प्रश्न है प्रश्न नंबर चौदह, प्रयोगशाला विधि किस सिद्धांत पर आधारित है? करके सीखने पर, अनुभव से सीखना, पढ़कर सीखना, देखकर सीखना। तो प्रयोगशाला विधि करके सीखने के सिद्धांत पर आधारित है, लर्निंग बाय डूइंग। तो ऑप्शन नंबर एक यहाँ पे आपका सही आंसर रहेगा। मित्रों अपना नेक्स्ट प्रश्न है, पैनल चर्चा में जिस भूमिका की आवश्यकता नहीं है वह है अनुदेशक, अध्यापक, अध्यक्ष या शिक्षार्थी। पैनल चर्चा में जिस भूमिका की आवश्यकता नहीं है वह होगी अनुदेशक, अध्यापक, अध्यक्ष या शिक्षार्थी। तो दोस्तों अपन जानते हैं कि पैनल चर्चा में जो है अध्यापक की भूमिका नहीं होती है, वहाँ अनुदेशक भी होता है, अध्यक्ष भी होता है और शिक्षार्थी यानी श्रोतागण भी होते हैं, लेकिन अध्यापक की वहाँ कोई आवश्यकता नहीं होती है। तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ पे आपका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और पंद्रह में से आपके तेरह चौदह प्रश्न सही हुए होंगे और जितने भी प्रश्न सही हुए हैं उनको कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपके कितने प्रश्न सही हुए। और भी ऐसे ही आपके लिए मैं पेपर लेके आता रहूँगा। आप लोग भी अगर पेपर बना के सेंड करना चाहते हो तो सेंड कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक और नए पेपर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।